आदर्णिय प्रधान मंत्री जी, उत्तर प्रदेश के आदर्णिय मुख्य मंत्री जी, आदर्णिय राज्यपाल महुदेया, देश के आज विद्यमान सभी पंथ संप्रदायों का प्रतिनी धित्व करने वाले हमारे संत रुशी आचार्य गण और समाज के सब स्तरों का प्रतिनी धित्व करने वाले निमंत्रित महानुभाओ, आज का आनंद शब्दों में वरणन आती थे, और उसके वरणन करने का प्रयास इसके पहले के वक्तवयों में अच्छा हो गया है, ये भी बता दिया गया है और हम जानते भी है, कि आज अयोध्या में राम लला के साथ भारत का स्वल लवट के आया है, और संपूर्ण विश्व को त्रासदी से राहत देने वाला एक नया भारत खड़ा होके रहेगा, इसका प्रतीक आज का कारिक्रम बन गया है। ऐसे समय में आपके उत्सा का आपके आनंद का वरणन कोई नहीं कर सकता, हम यहाँ पर अनुभव कर रहे हैं, पूर्ण देश में यही वातावरण है। छोटे-छोटे मंदिर के सामने दूर दर्शन पर इस कारिक्रम को सुनने वाले, हमारे समाज के करोडों बंधु वहाँ पहुच ना पाए ऐसे घरगर के अमारे नागरिक सजन, माता भगिनी सब भाव विवहोर है, सब में आनंद है, सब में उत्सा है। और ऐसे समय में जोश की बातों में थोड़ी सी होश की बात करने का काम मुझे ही दिया जाता है। आज हमने सुना कि इस प्राण प्रतिष्ठा महुत्सों में पधारने के पूर्व प्रधान मंत्री जी ने कठोर्वरत रखा। जितना कठोर्वरत रखने को कहा था उससे कई गुना अधिक कठोर्वरता चरण उन्होंने किया। मेरे पुराना उनसे परिचय है मैं जानता हूं वो तपस्वी है ही। परंतु वो अकेले तब कर रहे हम क्या करेंगे। अयोध्या में रामलला आये। अयोध्या से बाहर क्यों गए थे। रामायन में क्यों गए थे बाहर। तो अयोध्या में कलह हुआ। अयोध्या उस पुरी का नाम है। जिसमें कोई द्वंद्व नहीं, जिसमें कोई कलह नहीं, जिसमें कोई दिविधा नहीं। कि वो हुआ चौदा वर्ष कि वर्वास में गए कि वो सब ठीक होने के बाद दुनिया के कलह को मिटा के वापिस आए आज रामलला वापस फिर से आए है पास्तो साल के बाद जिनके त्याग तपस्या प्रयासों से ये सोने का दिन आज हम देख रहे सुवर्ण दिवस देख रहे उनका स्मरण प्रान प्रतिष्ठा के संकल्प में हम लोगों ने कहा आपने सुना होगा स्मरण किया उनकी तपस्या को उनके त्याग को उनके परिश्रम को शतबार सहस्तरबार कोटिबार नमन है रामलला के यहां इस युग में आज के दिन फिर वापस आने का इतिहास जो जो श्रवन करेगा वो राष्ट्र के लिए कर्मप्रवन होगा और उसके राष्ट्र का सब दुख्धाइन्य हरण होगा ऐसे इस इतिहास का सामर्थ है परण्तु उसमें हमारी लिए कर्तव्यका आदेश भी है प्रधान मंत्री जी ने तक किया अब हमको भी तब करना है राम राज्या अने मला है वो कैसा था डैही का दैवी का भौतिक तापा राम राज नहीं कहुई वापा शब नरकरही परस्पर प्रीती चलही स्वधर्म निरत शुरुति नीती सब निर्दंभ धर्म रतपुनी नरु अरु नारी चतुर सब गुनी सब गुनग्य पंडित सब ज्यानी सब कृतज्य नहीं कपट सयानी राम राज्य के सामान्य नागरीकों का जो वरणन है हम भी इस गवरों में भारत वर्ष की संताने है कोटि-कोटि कंठ उसका जैगान करने वाले हमारे हैं हमको इस प्रकार के विवार को रखने का सब आठरन करना पड़ेगा हम ऐससारे कलह को विदाई देनी पड़ेगी चोटे-चोटे परस्पर मत रहते हैं छोटे छोटे विवाद रहते हैं उसको लेकर लड़ाई करने के आदा छोड़ेनी पड़ेगी कि आखिर है क्या यह बात बताई वो सामान्य नागरिक कैसे थे निर्दंभ प्रामाणिक्ता से आचरण करने वाले केवल बाते करने वाले नहीं और बाते करके उसका अहंकार पालने वाले नहीं थे काम करते थे आचरन करते थे और अंकार नहीं था ऐसे वो थे और धर्म रत थे याने क्या थे इस पर कठिन भाषा में प्रवचन बहुत लंबा हो सकता है लिकिन थोड़े में धर्म के जो चार मूल्य जिनकी चोखट पर धर्म है ऐसा श्रीमत भागवत में बताया है सत्य करुणा शुचि क्या है तो सत्य कहता है कि सब घटों में राम है ब्रह्म सत्य है वही सर्वत्र है तो हमको यह जानकर आपस में समन वैसे चलना होगा क्योंकि हम चलते हैं सब के लिए चलते हैं सब हमारे है इसलिए हम चल पाते हैं और इसलिए आपस में समन्वे रखकर व्यवार करना यह धर्म का पहला जो पहरे सत्य उसका अचरण है करुणा दूसरा कदम है उसका अचरण है सेवा और परोपकार सरकार की कई योजनाएं गरिबों को रात दे रही सब हो रहा है लेकिन हमारा भी करता विया है यह सब समाज बांदों हमारे अपने बंदू है तो जहां हमको दुख दिखता है पिड़ा दिखती है वहां दोड़ जाए सेवा करें दोनों हाथों से कमाएं अपने लिए न्यूनतम आवश्चक रखकर बाकी सारा वापस दे सेवा और परोपकार के माध्यम से यह करुणा का अर्थ आज है शुचिता पर चलना है यहने पवित्रता होनी चाहिए पवित्रता के लिए संयम चाहिए अपने को रोकना है सब अपनी इच्छा है सब अपने मत सब अपनी बाते ठीक होंगी ही ऐसा नहीं और होगी तो भी अन्यों के भी मत है अन्यों की भी इच्छा हैं और इसलिए अपने आपको सायम में रखते हैं तो सारी पृत्वी सब मानवों को जीवित रखेगी कांधी जी कहते थे अर्थ है इनफ फॉर एवरिवन्स नीड पट इट कैनाट साइश्पाइवरिवन्स ग्रीड तो लोब नहीं करना सायम में रहना और अनुशासन का पालन करना अपने जीवन में अनुशासित रहना अपने कुटुम्ब में अनुशासन रहना अपने समाज में अनुशासन रहना सामाजिक जीवन में नागरिक अनुशासन का पालन करना भगिनी निवेदिता कहती थी कि स्वतंत्र देश में नागरिक सम्वेदना रखना और नागरिक अनुशासन का पालन करना यही देशभक्ति का रूप है इससे जीवन में पवित्रता आती है और तपस का तो मूर्तिमान उदारन आपके सामने आज दिया गया और व्यक्तिकत तपस तो हम करेंगे सामुहिक तपस क्या है संग चडवं संवदधवं संवो मनांसी जानता हम हम साथ चलेगे बोलेंगे आपस में उस में से एक सहमति का संवात निकालेंगे एक कही भास कर्मuyत होगा और मिलके चलेगे अपने जैश को विश्व गुरु बनाएंगे यह तपस हम सब को करना है पास्सो वर्षों तक अनेक पीडियों ने लग कर परिश्रम करके प्राणों का बलिदान देके खून पसीना बहा कर आज यह आनंद का दिन सारे राष्ट्र को उपलब्ध करा दिया उन सब के प्रति हमारे मन में कृतग्यका है मैं यहां बैठता हूं तो मेरे मन में विचार आता है कि मुझे बिठाया मैंने क्या किया वो तो जो उन्होंने किया उसका प्रतिनी धी भी मुझे बनाया गया है उस प्रतिनी धी के नाते मैं यह अवदान स्विकार करता हूं और उन्हीं को अरपन करता हूं परंतु उनका ये व्रत हमको आगे लेके जाना है जिस धर्मस्थापना विश्व में करने के लिए राम का उतार हुआ था उस धर्मस्थापना को अनुकूल स्थिति अपने आचरण में अपने जेश में उत्पन्न करना यह अपना करतव्य बनता है राम लला आये हैं हमारे मन को आलाजित करने के लिए उत्था ही करने के लिए प्रेरणा देने के लिए साथ साथ इस करतव्य की याद दिलाकर उसमें कृति प्रवण करने के लिए आये हैं उनका आदेश सर पे लेके हम यहां से जाए सब लोग तो यहां आ नहीं सके लेकिन वो सुन रहे विश्व गुरु भारत का निर्मान भी पूरा हो जाएगा इतनी क्षमता हम सब की है इसका मैं एक बार स्मरण देता हूं आप सब को धन्यवाद देता हूं और मेरे चार शब्द समाप्त करता हूं